लेडिस न्यूज के लिए सब्स्राइब करें और न्यूज अपडेट्स के लिए बेल आइकन पर क्लिक करें पर ग्राम में दस वाड होने के बाद भी चुनाओ का एक ही बूत बनाये जाने पर लोगों को काफी दिक्कत का सामना करना पड़ा वही समय जादा होने से लोग चुनाओ प्रक्रिया पर नाखुस भी हुए है क्लिपा 28 के लिए अभनपुर से दिपा कुर्मा की रिपोर्ट बाद है और जेन हमार भाई जो बनी जीत जही वह अच्छा से हमार गाओं ले विकास करही अवड़िया अपन बर्मस्त अपन नहें पन्चायतला चला ही एस हमार धन्यवाद है अब हमने बहुत सोचे रहे हैं कि हमार गाओं विकास होई, अब अच्छा त्रक्की होई, गाओं से कुछ बढ़ है, ऐसे टाइप के हमने सोचे रहे हैं, तो बढ़िया है, हमार गाओं में हमला बहुत खुशी लगा थे, बर इतना काय करके मैं धन्यवाद करें। संतोसी भाई साहू अपने यहां लगभग 15-20 साल से हम लोग लगे हुए थे स्वतंदर पंचायत के लिए, और इस वर्स स्वतंदर पंचायत हुए है, गाओं में बहुत सारे महिला, पुरुस सभी में हरसु लास के साथ स्वतंदर पंचायत का स्वागत किया है, और उसमें जोर्सोर्स के साथ प्रत्यासी भी अपना दाविदारी भी पेस किये हैं, और जो भी यहां से पंच और सरपंच जो नुक्त होगा, तो बहुत अच्छे चवी से ही नुक्त हो करके आएंगे, साल भी विकास भी अच्छा हो जोरो से सिंगल पंचायत होने से बहुत अच्छे विकास होंगे, चमपरन से आश्रित ग्राम था यह रामपूडगनिया, और यहां विकास का कार्य एक दस आने के बराबर विकास ही हुआ है, यहां दो भी विकास का काम बहुत सारे पिछडा हुआ है, इस वर्स ऐसा लगता है कि पाँच वर्स में सरपन्ज अगर अच्छे से आ गये यहां नुक्त हो करके तो पाँच साल में यहां से विकास का कार्य बहुत अच्छे दीख जाएंगे, कुलिसर परसाद चंद्राकर